नमस्कार दोस्तों, बी आर हेल्थ सोल्यूशन में आपका स्वागत है। थायराइड हार्मोन हमारे शरीर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जी हाँ, ये शरीर की हर एक कोशिका को प्रभावित करता है। तो आज हम जानेंगे थायराइड के बारे में। थायराइड क्या होता है, थायराइड होने के क्या-क्या कारण हैं, थायराइड होने से हमारे शरीर में क्या-क्या लक्षण नजर आते हैं, थायराइड में किन चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए, यानी यदि हमें थायराइड हो जाए तो हमें क्या-क्या नहीं खाना चाहिए। इसके साथ साथ हम जानेंगे कि थायराइड बीमारी को दूर करने के लिए क्या-क्या घरेलू उपाय किए जा सकते हैं, यानी कि किन चीजों का सेवन करने से थायराइड से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि थायराइड की बीमारी क्या होती है। थायराइड एक प्रकार का ग्लैंड यानी कि एक ग्रंथि होती है जो हमारे गले के निचले हिस्से के बीच में बटरफ्लाई शेप का होता है। थायराइड ग्रंथि का काम थायरॉक्सिन हार्मोन बनाकर खून तक पहुंचाना होता है, जिससे शरीर का मेटाबॉलिज्म कंट्रोल रहे, यानी कि जो भोजन हम खाते हैं यह उसे ऊर्जा में बदलने का काम करता है। इसके साथ साथ यह पाचन प्रणाली को कंट्रोल करता है, खाने की एनर्जी को कंट्रोल करता है और शरीर में प्रोटीन के उत्पादन को कंट्रोल करने का काम करता है। दोस्तों, थायराइड ग्रंथि दो प्रकार के हार्मोन बनाती है, एक टी थ्री जिसे जिसे थायराइड कहते हैं और दूसरी टी फोर। जब थायराइड ग्रंथि से निकलने वाले ये दोनों हार्मोन इनबैलेंस यानी कि असंतुलन हो जाते हैं और थायराइड ग्रंथि सही से इन हार्मोन को नहीं बना पाती, यानी कि कभी जरूरत से ज्यादा या जरूरत से कम बनाती है, तो इससे थायराइड की बीमारी हो जाती है। ये बीमारी पुरुषों के मुकाबले ज्यादातर महिलाओं को होती है। इसको साइलेंट किलर भी कहा जाता है क्योंकि इसमें व्यक्ति को शुरुआती लक्षणों का पता नहीं चल पाता और फिर समस्या बढ़ जाती है। अब थायराइड रोग दो प्रकार का होता है, एक है हाइपरथायराइडिज्म, इसमें थायराइड ग्रंथि जरूरत से ज्यादा मात्रा में हार्मोन को पैदा करती है, और दूसरा है हाइपोथायराइडिज्म, इसमें थायराइड ग्रंथि जरूरत से कम मात्रा में हार्मोन्स को पैदा करती है। आइए अब हम बात करेंगे थायराइड होने के क्या-क्या मुख्य कारण हैं। क्यों होती है थायराइड? भोजन में आयोडीन की कमी या आयोडीन का अधिक सेवन करना। जी हाँ, हमारा शरीर खुद से आयोडीन नहीं बना पाता। यदि आप अपने आहार में आयोडीन कम लेते हैं तो इससे हाइपोथायराइडिज्म होने की संभावना होती है, और अगर आप अधिक मात्रा में आयोडीन का सेवन करते हैं तो इससे आपको हाइपरथायराइडिज्म की समस्या हो सकती है। कुछ बच्चों को जन्म से ही थायराइड की बीमारी होती है। कुछ बच्चों में जन्म से ही थायराइड ग्लैंड ठीक से नहीं हो पाता या फिर ठीक से काम नहीं करता। प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं में हार्मोनल बदलाव आते हैं तो इस कारण से भी थायराइड हो सकता है। दिल की बीमारियां, कैंसर के इलाज में प्रयोग की जाने वाली कुछ दवाइयां ऐसी होती हैं जो थायराइड हार्मोन के उत्पादन को कम कर देती है। ऐसी स्थिति में हाइपोथायराइडिज्म की समस्या शुरू हो जाती है। यदि आपके परिवार में किसी भी व्यक्ति को थायराइड की समस्या हो तो यह भी थायराइड का मुख्य कारण है। यदि आप जरूरत से ज्यादा अपने आहार में सोया प्रोडक्ट जैसे सोयाबीन, सोया मिल्क, टोफू आदि सेवन करते हैं तो इसके कारण भी थायराइड की समस्या हो सकती है।
इसका एक और मुख्य कारण है तनाव। जब तनाव का स्तर बढ़ जाता है तो इसका सबसे ज्यादा असर हमारे थायराइड ग्लैंड पर पड़ता है, जिसके कारण भी थायराइड रोग हो जाता है। तो दोस्तों, जाना आपने किन कारणों से थायराइड बीमारी हो सकती है। आइए अब हम जानेंगे कि थायराइड के क्या लक्षण हैं, यानी कि थायराइड हो जाए तो हमारे शरीर में क्या सिम्टम्स नजर आते हैं। थायराइड की वजह से मेटाबॉलिज्म प्रभावित होता है, यानी कि हम जो भी खाते हैं वो पूरी तरह से एनर्जी में नहीं बदल पाता, जिसकी वजह से हमारे शरीर में फैट जमा होने लगता है और मोटापा तेजी से बढ़ने लगता है। अगर हमेशा ही आप बिना कोई काम किए बहुत जल्दी थक जाते हो या बहुत ज्यादा कमजोरी महसूस होती हो तो आपको थायराइड की समस्या हो सकती है। थायराइड होने पर मौसम का प्रभाव हमारे शरीर पर अधिक दिखाई देने लगता है, यानी कि ना आपको ज्यादा ठंड बर्दाश्त हो रही हो और ना ज्यादा गर्मी, तो ये हाइपोथायराइडिज्म का मुख्य लक्षण है। अगर आपकी आवाज में भारीपन सा लग रहा हो तो इसे नजरअंदाज ना करें, ये भी थायराइड का लक्षण है। अगर थायराइड ग्रंथि कम मात्रा में थायरॉक्सिन उत्पन्न करती हो तो इससे डिप्रेशन वाले हार्मोन एक्टिव हो जाते हैं और डिप्रेशन का होना यानी ये थायराइड का लक्षण है। इसकी वजह से आपको नींद की समस्या शुरू हो जाती है। यदि आपके बाल लगातार झड़ रहे हों, बाल रूखे से हो रहे हों, तो ये दर्शाता है कि आपको थायराइड की समस्या शुरू हो गई है। मांसपेशियों और जोड़ों में होने वाले दर्द को भी आम समस्या ना समझें और यदि आपको ऐसी दिक्कत चालू हो गई है तो तुरंत ही थायराइड का टेस्ट करवाएं। थायराइड से ग्रस्त व्यक्ति की त्वचा सूखने लगती है, त्वचा में रूखापन सा आने लगता है, त्वचा के ऊपरी हिस्से के सेल्स को क्षति पहुंचने लगती है। यदि आपको थायराइड की समस्या हो जाती है तो आपके नाखून जल्दी जल्दी टूटते दिखाई देंगे, नाखून बहुत ही पतले से होने लगते हैं। एक और मुख्य लक्षण है थायराइड का कब्ज की समस्या। जी हाँ, अगर आपको लगातार पेट की समस्या चालू हो गई हो या फिर कब्ज रहता हो तो आप समझ जाएं आपको थायराइड हो सकता है। अब हम बात करेंगे यदि आपको थायराइड की समस्या शुरू हो गई हो तो किन चीजों का सेवन ना करें, यानी कि आपको क्या नहीं खाना चाहिए। अधिक कैफीन का सेवन करने से थायराइड की प्रॉब्लम बढ़ सकती है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप चाय या कॉफी का अधिक मात्रा में सेवन करते हैं तो थायराइड की समस्या और भी बढ़ सकती है। थायराइड ग्लैंड हमारे शरीर से आयोडीन लेकर थायराइड हार्मोन पैदा करते हैं, इसलिए हाइपरथायराइडिज्म की समस्या है तो अपने आहार में अधिक आयोडीन का सेवन ना करें। सोया प्रोडक्ट जैसे सोयाबीन, सोया मिल्क, अन्य सोया युक्त खाद्य पदार्थ में उपस्थित सोया एस्ट्रोजन्स उन एंजाइम्स में रुकावट डाल सकते हैं जो थायराइड हार्मोन का निर्माण करते हैं, इसलिए सोया प्रोडक्ट का सेवन करने से परहेज करें। क्रूसीफेरस सब्जियां जैसे ब्रोकली, फूल गोभी, पत्ता गोभी, शलगम आदि फाइबर और अन्य पोषक तत्वों से भरे होते हैं, लेकिन अगर आयोडीन की कमी है तो ये थायराइड हार्मोन के उत्पादन को कम करती है, इसलिए जिन्हें हाइपोथायराइडिज्म की समस्या हो उन्हें क्रूसीफेरस सब्जियों का सेवन नहीं करना चाहिए। दोस्तों, हाइपोथायराइडिज्म के कारण शरीर का मेटाबॉलिज्म धीमा हो सकता है, जिससे आपका वजन तेजी से बढ़ सकता है।
चीनी की अधिक मात्रा वाले खाद्य पदार्थ जैसे cold drink, chocolate, cake, pastries आदि का सेवन ना करें, क्योंकि इसमें पोषक तत्व बिल्कुल नहीं पाए जाते और इसमें बहुत अधिक कैलोरीज होती हैं। ग्लूटेन फूड थायराइड हार्मोन का उत्पादन धीमा करने के साथ साथ ये हाइपरथायराइडिज्म को भी बढ़ावा देता है। जी हाँ, ग्लूटेन प्रोटीन है जो गेहूं, जौ, राई और अन्य अनाजों से बने प्रोसेस फूड जैसे पास्ता, ब्रेड, मैदा और सेवैयां आदि में कम या अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसलिए ग्लूटेन फूड थायराइड पेशेंट के लिए बहुत ही हानिकारक होते हैं। इसका सेवन बिल्कुल भी ना करें। जंक फूड जैसे तली भुनी हुई मसालेदार चीजें, फ्रेंच फ्राइज, पास्ता, नूडल्स आदि का सेवन बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि ऐसे खाद्य पदार्थों में पोषक तत्वों की कमी होती है और इससे आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल बढ़ने का खतरा बढ़ जाता है। चलिए जानते हैं थायराइड दूर कैसे करें। मैं आपको कुछ ऐसे घरेलू उपचार बताऊंगी जिससे कि आप आसानी से थायराइड बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। तो हमारी फर्स्ट रेमेडी है रोजाना सेज की चाय का सेवन करें। सेज की पत्तियां, जिसे तेज पत्ता भी कहा जाता है, इसका रेगुलर यूज करने से थायराइड की समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है। तो चलिए जानते हैं इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले एक बर्तन में एक कप पानी डाल के तेज गर्म कर लें। जब पानी उबलने लगे तो उसे गैस से उतार लें और उसमें ताजा और सूखी सेज पत्तियों को डालकर पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ दें। अब इस मिश्रण को छान लें और इसमें चाहें तो स्वाद के लिए नींबू और शहद मिलाकर ले सकते हैं। फिर इसे आराम से चाय की तरह सिप सिप करके पिएं। यदि आप इसका सेवन सुबह खाली पेट करते हैं तो ये आपको बहुत ही ज्यादा फायदा करेगा। पर ध्यान रखें दोस्तों, प्रेग्नेंट वुमेन या फिर जिन्हें मिर्गी की समस्या हो, वे इसका सेवन बिल्कुल भी ना करें। सेकंड रेमेडी है साबुत धनिए का पानी। जी हाँ, पोटेशियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम से भरे धनिए के बीज का पानी थायराइड पेशेंट के लिए अमृत के समान होता है। तो चलिए जानते हैं इसे आपको कैसे बनाना है। इसके लिए आप दो चम्मच धनिया के बीज लें और इसे एक गिलास पानी में रात भर के लिए भिगोकर रख दें। सुबह इसे पानी समेत पाँच से दस मिनट के लिए अच्छे से उबालें। जब पानी लगभग आधा गिलास हो जाए तो इसे छानकर चाय की तरह आपको आराम से पीना है। दालचीनी, अजवाइन और मेथी पाउडर का सेवन। इसके लिए आपको 25-25 ग्राम दालचीनी, अजवाइन और मेथी दाना लेना है और इसका पाउडर बना लें, यानी कि अच्छी तरह से इसे पीस लें और इन तीनों पाउडर को आपको अच्छी तरह से मिला लेना है और इस मिश्रण को रोजाना खाने से पहले एक चम्मच गर्म पानी में मिक्स करके इसका सेवन करना है। यह थायराइड की समस्या के लिए रामबाण इलाज है। और फोर्थ रेमेडी है रोजाना अदरक वाले पानी का जरूर सेवन करें। अदरक में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होता है जो थायराइड को बढ़ने से रोकता है। इसके साथ साथ इसमें भरपूर मात्रा में जिंक, पोटेशियम और मैग्नीशियम भी पाया जाता है। इसके लिए आप एक बर्तन में डेढ़ कप पानी लें और उसमें आप एक इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस करके डाल दें। अब आप पानी को अच्छी तरह से उबाल लें और जब पानी लगभग एक कप जितना हो जाए तो इसे छानकर चाय की तरह आराम से सिप सिप करके पिएं। लौकी के रस का सेवन करें। डेली सुबह खाली पेट एक गिलास लौकी का जूस पिएं, यानी कि डेली आपको लौकी का रस पीना है। ये आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा और अगर आप इसे बनाते समय दो से तीन तुलसी के पत्ते भी डाल दें तो ये आपके लिए और भी ज्यादा फायदा करेगा। इसके साथ साथ आप पाँच किलो गेहूं के आटे के साथ एक किलो बाजरे का आटा और एक किलो ज्वार का आटा मिला लें और लगातार इससे बनी रोटियां खाने से थायराइड रोग से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण चीज है वो है उज्जैन प्राणायाम। जी हाँ, कम से कम रोजाना दिन में एक बार उज्जैन प्राणायाम जरूर करें। लंबे समय तक करने से इससे थायराइड में अद्भुत लाभ होंगे। तो आइए जानते हैं इसे कैसे करेंगे। सबसे पहले सीधे बैठ जाएं और मुंह को बंद कर लें और नाक के दोनों छिद्रों से वायु को तब तक अंदर खींचें जब तक वायु फेफड़े में ना भर जाए और कुछ देर वायु को अंदर रोकना है और उसके बाद नाक के सीधे हिस्से को बंद करके और नाक के उल्टे हिस्से से वायु को बाहर निकाल दें। पर ध्यान रखें, वायु को अंदर खींचते और छोड़ते वक्त इससे खराटे की आवाज निकलनी चाहिए। इस प्राणायाम को 10 से 20 मिनट तक करें। इसके बाद रोजाना आप सुबह अनानास खाएं या आप अनानास का जूस भी पी सकते हैं। दोस्तों, अनानास को थायराइड किलर भी कहा जाता है। यदि आप इसका सेवन नियमित रूप से करते हैं तो आपको 100% इसका फायदा होगा। अनानास में भरपूर मात्रा में विटामिन सी और ब्रोमेलिन पाया जाता है। इसके अलावा इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी भरपूर मात्रा में होते हैं। पाइनएप्पल का जूस वेट लॉस करने के लिए बहुत ही मददगार है। दोस्तों, थायराइड में वेट को बिल्कुल कंट्रोल में रखें, अपना वजन बिल्कुल भी बढ़ने ना दें। तो दोस्तों, जाना आपने थायराइड क्या है, इसके लक्षण क्या हैं और इससे बचने के क्या-क्या उपाय हैं।
इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।